इस आसन का अभ्यास करने के लिए आपको पीठ के बल लेटना है। पीठ के बल सहज भाव से सीधा लेट जाइए। हथेलियां जंघाओं के पास लाकर भूमि से स्पर्श करा दें। इस आसन का अभ्यास करते समय सिर को नहीं उठाना। अपने दाएं पैर से दो बार सीधा और दो बार उल्टा, जैसे साइकिल का पैडल चलाया जाता है वैसे अभ्यास आपको करना है। आप स्क्रीन स्क्रीन पर देखते हुए इसका अभ्यास करें। पैर को घुमाना है, दो बार सीधा फिर दो बार उल्टा, जैसे पैडल मारा जाता है साइकिल का वैसे करें। ये आप एक पाद चक्रिकासन का अभ्यास कर रहे हैं। अब एक पाद वृत्तासन का अभ्यास करने के लिए इसी पैर को ऊपर की ओर उठाकर गोलाकार क्लॉकवाइज, दाएं पैर को क्लॉकवाइज दो बार और दो बार एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में गोलाकार घुमाएं। इसका अभ्यास आप बढ़ा सकते हैं, पांच बार, सात बार, दस बार गोलाकार घुमा सकते हैं। पहले क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाएंगे, उसके बाद एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाएंगे। फिर हम बाएं पैर से बाएं पैर से एक पाद चक्रिकासन, यानी कि जैसे साइकिल का पैडल चलाया जाता है वैसे बाएं पैर से दो बार सीधा और दो बार उल्टा। समय सीमा को ध्यान रखते हुए हम दो दो बार ही करवा रहे हैं, अन्यथा इसको और समय तक के लिए बढ़ाया जा सकता है। दो बार सीधा और दो बार उल्टा पैर को चलाने के बाद में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दो बार, दो बार एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में गोलाकार घुमाते हुए बड़े से बड़ा शून्य बनाएंगे। बड़े से बड़ा शून्य बनाने का अभ्यास करना है, सहज भाव से सरलता से करेंगे। उसके बाद द्विपाद चक्रिकासन का अभ्यास करने के लिए आप दोनों पैरों को मिलाकर, जैसे दोनों पैरों को मिलाकर साइकिल का पैडल सीधा चलाया जाता है वैसे दोनों पैरों को मिलाकर करें। कम से कम दो बार तो करें। एक बार पैडल को सीधा घुमाने के बाद में दोनों पैरों को मिलाकर उल्टा घुमाना है पैडल को, जैसे उल्टा पैडल चलाया जाता है, इसे बोलते हैं द्विपाद चक्रिकासन। द्विपाद वृत्तासन का अभ्यास करने के लिए दोनों पैरों को सीधा करें और गोलाकार दोनों पैरों को मिलाकर दो बार सीधा और दो बार उल्टा घुमाएंगे, यानी कि द्विपाद वृत्तासन का अभ्यास इस समय हम कर रहे हैं और ये बहुत उपयोगी आसन। विश्राम, रुक जाइए। अब बाईं करवट लेते हुए आप उठकर बैठ जाएं।
इस एक पाद चक्रिकासन, एक पाद वृत्तासन, द्विपाद चक्रिकासन और द्विपाद वृत्तासन का अभ्यास करने से शरीर सुंदर सुडोल बन जाता है, पाचन तंत्र सक्रिय हो जाता है। परिणाम स्वरूप जैसे कब्ज, गैस, एसिडिटी, अपच, अजीर्ण, अतिसार, संग्रहणी, मोटापा आदि रोगों से मुक्ति मिलती है, शरीर सुंदर सुडोल बन जाता है।